Good morning childrens class fourth. जैसा कि मैं आपको चैप्टर फर्स्ट कोयल चिड़ियों की रानी पढ़ाऊंगी। देखिए, सबसे मैंने आपको पाठ परिचय कराती हूँ, उसके बाद फिर मैं इसके आपको शब्दार्थ करवाऊंगी। देखिए, मधुर वाणी सभी को अच्छी लगती है। मधुर वाणी जो मीठी वाणी है, जो हमारी मीठी बोली है, वो सभी को अच्छी लगती है। कुछ पक्षियों की आवाज़ तो इतनी मीठी होती है कि सुनकर ही मन खुश हो जाता है। कुछ पक्षी होते हैं, उनकी आवाज़ तो इतनी मीठी होती है, इतनी मधुर होती है कि जिसको सुनकर ही जो हमारा मन है वो बहुत खुश हो जाता है। इस कविता में कोयल की मधुर वाणी व स्वर को बहुत ही सरल शब्दों में व्यक्त किया गया है। जो हमारी मीठी वाणी है, इसको इस चैप्टर के माध्यम से मधुर वाणी को बहुत ही सरल शब्दों में व्यक्त किया गया है, दूसरों को बताया गया है। देखिए, मैं आपको पहले इस चैप्टर के शब्दार्थ करवाती हूँ। देखिए, क्लास हमारी फोर्थ है, विषय हिंदी, चैप्टर हमारा फर्स्ट। शब्दार्थ कराती हूँ। चैप्टर का नाम है कोयल चिड़ियों की रानी। तो हमारा फर्स्ट शब्दार्थ है कूक कूक। कूक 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 का मतलब है कोयल की आवाज़। जो कोयल है जो बोलती, कूक कूक कर बोलती है, कोयल की कोयल की आवाज़। सन नेक्स्ट है संदेशा। संदेशा, यहाँ पर हम ऐसे वन लिख देंगे, यहाँ पर टू। संदेशा, संदेशा का मतलब है सूचना। थ्री है सूचना या फिर संदेश। जैसे इंग्लिश में हम उसको बोलते हैं ना मैसेज, ये तो ये वो वाला मैसेज है या समाचार। नेक्स्ट है डाली, पेड़ की शाखा। पेड़ की शाखा। ने, नेक्स्ट है मेघों से। मेघों का मतलब है बादल, तो मेघों से, बादलों से।
मिठास। नेक्स्ट है मिठास। मिठास का मतलब है मीठा स्वाद। मीठा स्वाद। नेक्स्ट है मीठी। मीठी का मतलब है मधुर। मधुर। नेक्स्ट है भली। भली का मतलब है अच्छी। नेक्स्ट है सदा। सदा का मतलब है हमेशा। देखिए चिल्ड्रंस, ये हमारे chapter 1 के शब्दार्थ हैं। देखिए दोबारा रिपीट करती हूँ। कूक कूक। कूक कूक का मतलब है कोयल की आवाज़। जो कोयल है वो कूक कूक कर बोलती है। संदेशा, सूचना, संदेश या समाचार। डाली, डाली का मतलब है जो पेड़ की शाखा होती है, जो पेड़ की टहनी होती है, उसको बोलते हैं डाली। मेघों से, मेघों का मतलब है बादलों से। मिठास, मीठा स्वाद। मीठी, मीठी का मतलब होता है मधुर। भली, भले का मतलब होता है अच्छी। और सदा, सदा का मतलब होता है हमेशा। चिल्ड्रंस, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। हम आपको शब्दार्थ लर्न करने हैं एंड राइट करने हैं, ठीक है। और जिन बच्चों ने पहले राइट कर लिए थे वो नहीं, उनको नहीं करने हैं, और जिनका न्यू एडमिशन है उनको ये राइट करने हैं, ठीक है। एंड सभी को लर्न करने हैं। वर्क है हमारा chapter 1, शब्दार्थ लर्न एंड राइट।